हम इवन बांग्लादेश भी घर में वो शेर हैं और हम यहाँ पे भी ढेर हैं और बिल्कुल बकरियों की तरह खेल रहे हैं। मैच गया, सीरीज
के हराया आपको दो दफा बोल के कि जाओ हिम्मत है जीत के देखो अपने घर के अंदर। भाई साहब आप लोग करते रहो, आप लोग इंडिविजुअल्स के पीछे लड़ते रहो, मेरे चांद को कुछ
रिकॉर्ड जो है वो होते ही बनते ही ब्रेक होने के लिए हैं और आज इंग्लैंड ने वेल डिजर्व्ड विक्ट्री मैं इसको कहूंगा
था कि कहने को तो तीन सौ पचपन चेस करना था, हो सकता था, हमारी अपनी कंडीशन थी, हमारी अपनी पसंद की पिच थी, इस पे भी हम जिसको कहते हैं कि जीत
से पाकिस्तान बाहर ना आ सका, लेकिन जो एक एक आउट था सऊद शकील का वो भी हमारे लिए इंतहाई बुरा साबित हुआ, वो आउट शायद नहीं थे। पाकिस्तान इस मैच को जो है वो हार गया। चले
कर रहा है सलमान सामने, अच्छा जी ये भी ठीक है। ये जो तुम्हारा अब्बा जी आगे मोहम्मद अली साहब आए हैं, ये क्या कर रहा था? अब भाई चौथी बाल पे
तो आपकी क्रिकेट।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका भाई का channel Curly Media latest India. दोस्तों क्या ही बात की जाए यार, पाकिस्तान को इंग्लैंड ने दूसरा टेस्ट मैच बहुत ही आसानी से हरा दिया और पाकिस्तान को नेस्त से नाबूद कर दिया। पाकिस्तान की पाक मीडिया की सारी उम्मीदों पर इंग्लैंड इंग्लैंड ने हराया है। उसे देखकर पाक मीडिया को लगा इंग्लैंड ऐसी तरह भी हराएगा। सत्ताईस रनों से इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हराया और पाकिस्तान को पूरी एक तरफा ही दूसरे दिन में ऑल आउट कर दिया। और दोस्तों इस पर पाक मीडिया का क्या रिएक्शन आया देखने के लिए शुरू करते हैं मज़ेदार वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक चैनल और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के एंड में।
दूसरी दुनिया जो है इवन बांग्लादेश भी घर में वो शेर हैं और हम यहाँ पे भी ढेर हैं और बिल्कुल बकरियों की तरह खेल रहे हैं। तो मैच गया, सीरीज भी गई और जो कह रहे थे पाकिस्तानी बहुत
आपकी क्रिकेट की रियलिटी देखें, रॉबिन्सन को लाएंगे मैच खत्म हो जाएगा। पहले जी बरार ओ जी ये छक्के चौके मारा आगा सलमान सामने, अच्छा जी चले ठीक है। जाहिद ये जी टुक टुक कर रहा है आगा सलमान सामने, अच्छा जी ये भी ठीक है। ये जो तुम्हारा अब्बा जी आगे मोहम्मद अली साहब आए हैं, ये क्या कर रहा था? अब भाई चौथी बाल पे तूने चौका मार लिया, पांचवी पे तू पांचवी पे सिंगल ले, छठी पे तो उन्होंने फील्ड ऊपर लानी लानी है और मोहम्मद अली को एक्सपोज। ये है आपकी क्रिकेट की रियलिटी, ये है आपकी क्रिकेट, ये है कुदरत का निजाम, ये है आप कहां खड़े हुए। फिर मुझे क्वेश्चन करते हैं लोग, अबे मैं तुम्हें तुम्हारी अंतड़ियों से जानता हूं, जब तुम पैदा हुए थे ना तो मैं उस वक्त से तुम्हारी क्रिकेट को, तुम्हारी नॉलेज, यूं कंबल पहन के तू वहां मुस्लिम अखबार में कोने में बैठा था, काला कलोटा बन के पुराना सा, मैं तुझे उस वक्त से जानता हूं सकलान मुश्ताक, और पूरी पाकिस्तान की क्रिकेट को नीचे से ऊपर तक मैं, अलिफ से ये तक मैं जानता हूं ये कितनी पानी में है, कितनी इनकी औकात है। आगा सलमान को खिलाने वाला दुनिया का बड़ा सबसे बड़ा बेवकूफ गधा है और इसको रखने वाला उससे बड़ा गधा है। और मैं हैरान हूं कि एक बंदे को इतने सेंस, भाईजान ये आपकी क्रिकेट को खोल के रख दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, अब आके रमीज कहना कि वो हम अभी वर्ल्ड कप का फाइनल, हम अभी एशिया कप का फाइनल, हम पिछले साल जब से मैं आया हूं पाकिस्तान की क्रिकेट बड़ी ऊपर जा रही है। ये तेरी क्रिकेट टेस्ट क्रिकेट में हम तबाह बर्बाद गलत कर दिया तूने हमारी क्रिकेट को। हमें हम बात याद दिला दी, वहां ब्राह्मी आमी खुश, यहां कुछ लोग जश्न मना रहे हैं और आपका बर्थडे तो स्पॉइल किया ही किया है हमारी होप्स में।
अभी जब uh, शायद अड़तालीस रन्स भी थे उस वक्त मैंने अली से कहा, अली पता नहीं क्यों तसल्ली नहीं हो रही मुझे, ऐसा लग रहा है कि we we will not cross the line, and that happened.
नहीं, क्यों तसल्ली होगी?
We we did not cross the time.
नहीं नहीं तो आप आप आप, आप कौन सी टीम के खिलाफ लाइन क्रॉस करते हो? आप जिम्बाब्वे के खिलाफ लाइन क्रॉस करते हो, बांग्लादेश के खिलाफ लाइन क्रॉस करते हो। आपके चेयरमैन बोलते तो हैं कि बांग्लादेश और श्रीलंका को घर पे पिच नहीं चाहिए होती, साउथ अफ्रीका अपने घर से बाहर नहीं खेलता। उन्होंने तो आपकी विक्ट्रीज को नलिफाई कर दिया, बकौल आपके चेयरमैन के उन्होंने नलिफाई कर दिया है कि बांग्लादेश और श्रीलंका और साउथ अफ्रीका से जीतना कोई बड़ी बात नहीं, तो कोई चौड़े में ना आए। ये बहुत बड़े आपने बल्लेबाज खिलाए थे शान मसूद को बैठा के, एक्सपोज कर दिया इंग्लैंड ने आपकी क्रिकेट, आपके पूरे सिस्टम को एक्सपोज कर दिया इंग्लैंड ने। एम्बेरस, एक्सपोज, आपकी क्रिकेट को धज्जियां उड़ा दिया इंग्लैंड ने। उन्होंने बोल के हराया है आपको दो दफा बोल के कि जाओ हिम्मत है जीत के देखो अपने घर के अंदर। भाई साहब आप लोग करते रहो, आप लोग इंडिविजुअल्स के पीछे लड़ते रहो, मेरे चांद को कुछ कह दिया, मेरे प्यारे को कुछ कह दिया, मेरे सूरज को कुछ कह दिया, बाढ़ में गए इंडिविजुअल्स यार। Is this the Pakistan cricket that you are embarrassing your home team at at your own home, at your own turf?
Home.
और बातें करते हैं हम प्रेस्टीज की बातें करते हैं, हम अपने अपनी अपने मुल्क को ये कर देंगे वो कर देंगे। अरे तुम लोगों ने इंडिविजुअल की क्रिकेट बना के छोड़ दी है अपनी, ये चार पांच लोगों की क्रिकेट आके हो गई है। कल आपने इतना बड़ा वो बना दिया, स्टेज कर दिया, हैमस्ट्रिंग हैमस्ट्रिंग। आज सुबह बैठ के वो इंटरव्यू दे रहे हैं रिजवान साहब के, नहीं जी वो तो ओपनिंग बड़ी है। तो क्या आप ग्राउंड बना रहे हो, ओपनिंग अपनी मुल्क की इज्जतों से खेलते हो? ये बहुत कोई फख्र की बात है। Bloody embarrassing defeat once again at home. Nineteen fifty nine के बाद पाकिस्तान तीन consecutive test series test matches आज हार गया। अब ये भी दीजिएगा, बहुत लोग मुझे बोलते हैं ना कि तुम बाबर की कप्तान।
शिकस्त देकर एक हिस्ट्री क्रिएट कर दी है और ये जीत इंग्लैंड की first ever test series win है पाकिस्तान में। इंग्लैंड ने आज तक पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान को सीरीज नहीं हराई थी, पाकिस्तान से कोई भी टेस्ट सीरीज नहीं जीती थी। टेस्ट मैचों से पहले इंग्लैंड ने पाकिस्तान में सिर्फ एक टेस्ट मैच जीता था। इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान में उसके बाद कोई टेस्ट मैच भी जीत नहीं पाई थी, लेकिन this happen today जनाब। रिकॉर्ड जो है वो होते ही बनते ही ब्रेक होने के लिए हैं और आज इंग्लैंड ने वेल डिजर्व्ड विक्ट्री मैं इसको कहूंगा।
इंग्लैंड ये जीत डिजर्व करती थी इंग्लैंड की टीम।
मैं कहूँ घर के अंदर नहीं जीत सकती, अपने घर के अंदर। या तो आप जाओ ना किसी दूसरे मुल्क में जाके, ऑस्ट्रेलिया में हार के आओ, इंग्लैंड में हार के आओ, तो हम कहें कि यार नहीं मुश्किल था, आपने फाइट की, आप जिसको कहते हैं सत्ताईस रन से हार गए, तालियां अब आपके लिए बनती हैं क्योंकि आप किसी के घर जाके इतनी फाइट कर कर आ रहे हैं। और अपने घर के अंदर, अपने घर के अंदर हार रहे हो, लगातार दो मैच तीन मैच हार गए, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट भी हारे मैच। इस साल के अंदर पाकिस्तान ने पांच टेस्ट मैचेस अभी तक खेले हैं, दो ड्रॉ और तीन हार चुके हैं। बांग्लादेश का रिकॉर्ड हमसे अच्छा है, वो अपने घर के अंदर नहीं हारते और हम लोग अपने घर के अंदर हार रहे हैं। कि मतलब कि हमारी टेस्ट क्रिकेट का ये अंजाम होना था कि कहने को तो तीन सौ पचपन चेस करना था, हो सकता था, हमारी अपनी कंडीशन थी, हमारी अपनी पसंद की पिच थी, इस पे भी हम जिसको कहते हैं कि जीत ना सके तो फिर तो इसको कहते हैं ना हमें तो घर बैठ जाना चाहिए, बल्ले वगैरह फेंके।
के साथ परफॉर्मेंस देखने को मिली। At the end of the day हमारे ही घर में, हमारे ही होम में जो है वो इंग्लैंड आकर इस मैच को ले गया। ना सिर्फ इंग्लैंड ने हमें हराया बल्कि इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने हमें हमारे होम पर हराया, फिर इस बार इंग्लैंड ने भी हमें सीधी सीधी दो जो है टेस्ट मैच हमें हमारे होम पर मार दिए। पता नहीं किस दिन हम जीतेंगे और कब जो है हम टेस्ट सीरीज अपने घर पर जीतना जो है सीखेंगे। इंतहाई पुअर और पैथेटिक किस्म की परफॉर्मेंस जो है रही। आप जिसे कह लें कि एक डिफेंसिव अप्रोच से पाकिस्तान बाहर ना आ सका, लेकिन जो एक एक आउट था सऊद शकील का वो भी हमारे लिए इंतहाई बुरा साबित हुआ। वो आउट शायद नहीं थे, पाकिस्तान इस मैच को जो है वो हार गया। चले खैर, एक कैच था उसके बारे में क्या, उनको कम से कम इस मैच को जीतना चाहिए था। बिल्कुल जो है हमारे हाथ से निकल गया, बिल्कुल हाथों में था दाऊद साहब ये मैच।
देखो, थोड़ी सी शर्म होती है, थोड़ी सी हया होती है। इतना गंदा रिकॉर्ड नाइनटीन फिफ्टी नाइन अली, नाइनटीन फिफ्टी नाइन के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान अपने घर में तीन कंसेक्यूटिव टेस्ट मैच हारा है और लास्ट पांच मैचेस में से एक भी नहीं जीत सका नाइनटीन फिफ्टी नाइन के।
दोस्तों इससे इससे अच्छा तो इंग्लैंड पाकिस्तान को बुरी तरह भी हरा दिया, लेकिन पाकिस्तान से बदतर घर में रिकॉर्ड किसी की और कोई टीम का नहीं है। पाकिस्तान अपने घर में इतना बुरा खेलते है, इतना बुरा खेलते है कि उसकी बात ही मत को। पाकिस्तान ने अब तक अपने घर में पांच टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें से पाकिस्तान ने दो ड्रॉ करवाए थे, वो भी ऑस्ट्रेलिया के सामने डेड पिच बनाकर, और इंग्लैंड के सामने भी उन्होंने डेड पिच बनाने की कोशिश भी की, फिर भी इंग्लैंड ने अपना जिगरा दिखाया और पाकिस्तान को हरा दिया, वो भी बहुत ही आसानी से हरा दिया, पहला टेस्ट मैच और दूसरा टेस्ट मैच भी। पाकिस्तान का टेस्ट क्रिकेट अब ख़त्म होने रहा है, ख़त्म ही हो गया है समझ लीजिए आप। ऐसी बुरी तरह से पाकिस्तान को हराया इंग्लैंड ने, वो भी घर में घुसकर इंग्लैंड ने कुत्तों की तरह धोया पाकिस्तान को पहले तो, और फिर बॉलिंग में भी धो दिया। दोस्तों इंग्लैंड ने साहस किया और अपनी बहादुरी दिखाई, उस बहादुरी की बदौलत उन्हें सेकेंड टेस्ट मैच में बहुत ही अच्छी और शानदार किस्म की जीत मिली।
और इंग्लैंड ने डर कर पाकिस्तान की तरफ बुज़दिलों की तरह नहीं खेला। इंग्लैंड ने इंग्लैंड ने शेरों की तरह खेला। और आप देख ही सकते हैं कि दूसरा टेस्ट मैच भी इंग्लैंड जीत गया और पहला टेस्ट मैच भी इंग्लैंड जीत गया। और ये पूरी टेस्ट सीरीज जो कि तीन टेस्ट मैच की थी जो पाकिस्तान में थी, वो इंग्लैंड जीत गया है दो शून्य की बढ़त से। और अगर पाकिस्तान ऐसे ही पिचेस बनाते रहा, ऐसी बाबर आजम कैप्टनसी करता रहा, तो फिर पा, पाकिस्तान कभी भी टेस्ट मैच नहीं जीत सकता। वो अपने घर में नहीं जीत सकते टेस्ट मैच, तो ये बाहर जाकर क्या ही टेस्ट मैच जीत सकते हैं। इससे इससे अच्छा तो श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश का रिकॉर्ड अपने घर में अच्छा है।